Welcome to Codanics. 90 days English speaking course के डे 18 में हम Future simple sentences की कैटेगरी 1 को डिस्कस करेंगे। कैटेगरी 1 जो फ्यूचर की उसकी सिंपल सेंटेंसेस में अगर हम देखेंगे तो उर्दू फिकरात के आखिर में होगा, होगी, होंगे यूज होगा और इसमें जो ऑक्सिलरी वर्ब है वो यूज होता है will be, और अगर हमने इसका नेगेटिव बनाना है तो उसके लिए will not be use होता है। और इन सेंटेंसेस में यूज होते हैं since, for and from. Since use होता है अगर आप कोई पास्ट टाइम को डिस्कस करना चाह रहे हैं, फॉर यूज होता है अगर आप कोई भी टाइम ड्यूरेशन के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, और जो फ्रॉम है वो यूज होता है कि फ्यूचर में अगर आप कोई वक्त के अकॉर्डिंग जो है वक्त के तयन के हिसाब से आप ट्रांसलेशन कर रहे हैं। इनका यूज किस तरीके से करते हैं, किस जगह पे इनका यूज होता है, जब हम इनके एग्जांपल्स देखेंगे तब हम इनका यूज भी सीख लेंगे। इसके अलावा अगर आपका जो सेंटेंस है वो है तो फ्यूचर की पहचान के अकॉर्डिंग, मतलब कि उसमें एंड पे फिक्रे के होगा, होगी, होंगे वगैरह आ रहा है, लेकिन वो जो सेंटेंस है वो हमें प्रेजेंट या पास्ट टाइम के अकॉर्डिंग कोई ना कोई याद दहानी करवा रहा है, या कोई ना कोई इवेंट जो है या कोई प्रोसेस है या कोई एक्शन जो टेक प्लेस हुआ है उस प्रेजेंट या पास्ट टाइम के अकॉर्डिंग बता रहा है, तो वहां पे ऑक्सिलरी वर्ब will की जगह पे वुड यूज होगा, हम will use नहीं करेंगे। इस चीज का आपने खास ख्याल रखना है। अभी तो आपको ये समझने में थोड़ी डिफिकल्टी पेश आ रही होगी, बट याद रहे कि जब हम एग्जांपल्स को डिस्कस करेंगे तो आप इजीली इसको अंडरस्टैंड कर लेंगे। अभी तक के लिए अभी आप फिल वक्त इसको ये यूज का मेथड अपने जहन में रखें। अगर हम सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करें तो अफर्मेटिव में सब्जेक्ट के बाद will be auxiliary verb use होता है और ऑब्जेक्ट आता है। नेगेटिव में सब्जेक्ट के बाद विल और not and be के बाद ऑब्जेक्ट आता है। इसका मतलब यह है कि will be के दरमियान में not use होता है फॉर नेगेटिव सेंटेंसेस। इंटेरोगेटिव में डब्ल्यू एच वाले फैमिली मेंबर के जो क्वेश्चन वर्ड है उनके बाद will use होता है, सब्जेक्ट के बाद बी और ऑब्जेक्ट यूज होता है। और नेगेटिव जब बनाना हो तो सिर्फ और सिर्फ आपने इतना याद रखना है कि सब्जेक्ट के बाद not use होता है और बाकी सारी इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग ही नेगेटिव इंटेरोगेटिव की सेंटेंस स्ट्रक्चर होती है। और जो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उनमें ट्रांसलेशन करने के बाद सेंटेंस के एंड पे आपका साइन ऑफ इंटरोगेशन लाजमी आता है। स्पेशल केसेस हैं, हम स्पेशल केसेस को बारहा दफा डिस्कस कर चुके हैं कि ऐसे केसेस या ऐसी सिचुएशंस जिनमें जो हमारा डब्ल्यू एच वाला फैमिली मेंबर या डब्ल्यू एच वाला फैमिली क्वेश्चन वर्ड्स जो है वो एज ए सब्जेक्ट यूज होंगे, तो वहां पे वो वाले क्वेश्चन वर्ड्स सब्जेक्ट के तौर पे होने की वजह से सब्जेक्ट की जगह पे ही यूज होंगे और इसके बाद विल भी यूज होता है और ऑब्जेक्ट आता है। इसी तरीके से नेगेटिव इंटेरोगेटिव में विल के बाद नॉट आएगा और सारी जो सेंटेंस स्ट्रक्चर है वैसे की वैसे रहेगी और जो हमारा साइन ऑफ इंटरोगेशन है वो लाजमी आएगा।
कुछ एग्जांपल्स को डिस्कस करते हैं। कल वो घर पर होगा, कल होगा, इसका मतलब कि आने वाले टाइम की बात की जा रही है। जब आने वाले टाइम में बात की जाएगी तो उसका मतलब है कि वो सेंटेंस जो है वो किस टेंस का है, वो फ्यूचर टेंस का है, जिसके सिंपल सेंटेंस की हम कैटेगरी को डिस्कस कर रहे हैं। कल वो घर पर होगा, he will be at home tomorrow. He subject, will be auxiliary verb, at home object और टुमारो वक्त का बताया गया कि कल आने वाले टाइम पे। इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, he will be there at home tomorrow, there at home tomorrow. दोनों तरीके से हम सेंटेंस की ट्रांसलेशन कर सकते हैं। वो घर पर होगा, वो घर पर होगा। अब बताया जा रहा है कि वो इस वक्त घर पे ही होगा। इस वक्त, इस वक्त प्रेजेंट टाइम को डिस्कस किया है। जब मैंने आपको बताया है कि प्रेजेंट या पास्ट टाइम को डिस्कस किया जा रहा हो तो हम विल की जगह पे वुड यूज करते हैं। अब यहां पे वो घर पर होगा, इस वक्त घर पर होगा, इसका मतलब प्रेजेंट टाइम के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, तो यहां पे ऑक्सिलरी वर्ब विल की बजाय वुड यूज होगा। He would be at home, वो सुबह से घर पर होगा। वो सुबह से, इसका मतलब सुबह जो वक्त गुजर गया, पास्ट टाइम के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, ऑक्सिलरी वर्ब यहां पे विल की बजाय वुड यूज होगा। He would be at home since the morning, past time गुजरे हुए वक्त के अकॉर्डिंग है, तो यहां पे सिंस द मॉर्निंग है। अब यहां पे विल की बजाय वुड का यूज और सिंस का यूज भी आ गया है। वो दो घंटे से घर पर होगा, he would be at home for two hours. अब देखें, पहले सेंटेंस में हमने सिंस का जिक्र किया, अब यहां पे वुड का जिक्र किस तरीके से हुआ है ये हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको समझ नहीं लगी तो थोड़ा सा रिवर्स करें इस लेक्चर को और दोबारा से देख लें। और फॉर यूज हुआ है यहां पे टाइम ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग के दो घंटे पहले से। He would be at home for two hours, सुबह वो घर पर होगा। सुबह, सुबह आने वाले कल के टाइम के अकॉर्डिंग, यानी कि जो सुबह आने वाली है तब वो घर पे होगा, तो यहां पे वुड नहीं यूज होगा, यहां पे क्या यूज होगा, will. He will be at home in the morning, he will be at home in the morning. क्या कल वो घर पर होगा? हमने पहले पढ़ा कल वो घर पर होगा, जिसकी जो इंग्लिश ट्रांसलेशन थी वो थी he will be at home tomorrow. अब यहां पे है क्या वो कल घर पर होगा, कल आने वाले कल के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट से पहले क्या आ जाएगा, ऑक्सिलरी वर्ब, और सारी सेंटेंस स्ट्रक्चर वैसे ही रहेगी। Will he be at home tomorrow, will he be at home tomorrow, क्या कल वो घर पर नहीं होगा? अब इसका है ये नेगेटिव सेंटेंस, तो विल ही के बाद नॉट आ जाएगा सब्जेक्ट के बाद, और बाकी सेंटेंस स्ट्रक्चर सेम रहेगी। Will he not be at home tomorrow, कल वो घर पर क्यों होगा? अब यहां पे वजह पूछी गई है कि कल वो होगा तो सही, लेकिन क्यों होगा। यहां पे क्यों के लिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला क्वेश्चन वर्ड आएगा। क्यों आएगा? हमने सिचुएशन ये पढ़ी कि अगर तो पॉसिबिलिटी हो यस और नो में आंसर देने की, तब हम डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला क्वेश्चन वर्ड नहीं यूज करते। अगर पॉसिबिलिटी हो कि वहां पे हमारा जो आंसर है यस और नो की फॉर्म में नहीं आएगा, तो हम वहां पे डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर जो क्वेश्चन वर्ड वो यूज कर सकते हैं। यहां पे हम यूज करेंगे डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला क्वेश्चन वर्ड। कल वो घर पर क्यों होगा? Why will he be at home tomorrow? Why क्यों होगा, will he be at home tomorrow, कल वो घर पे। कल वो घर पर किसके साथ होगा? किसके साथ? विद होम, ये हम पढ़ चुके हैं। With whom he will, with whom will he be at home tomorrow. कल घर पर कौन होगा? कल घर पर कौन होगा? अब कौन पूछा जा रहा है, तो who will be at home tomorrow. अगले साल हम साथ होंगे। नेक्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं, आने वाले टाइम की बात कर रहे हैं, यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब will use होगा। We will be together next year, we will be together next year. इस वक्त अहमद किस शहर में होगा? In which city would Ahmed be right now. अब यहां पे आ रहा है किस शहर में, ये है डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला question word. In which city, in which और साथ आ रहा है सिटी, ये दोनों मिलके एक सब्जेक्ट बना रहे हैं, तो यहां पे स्पेशल केस के अकॉर्डिंग सेंटेंस स्ट्रक्चर डिस्कस की जाएगी। In which city would Ahmed be right now, इस वक्त अहमद किस शहर में होगा। हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, which city would Ahmed be in right now, which city in किस शहर में, वुड अहमद बी, अहमद होगा, राइट नाउ इस वक्त। मार्च में अरहम एक साल का होगा। Arham will be one year old in March, होगा, कमिंग टाइम में होगा, इसलिए यहां पे विल यूज हुआ है। ऑफिस में इस वक्त कौन कौन होगा? अब यहां पे भी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर वाला क्वेश्चन वर्ड जो है एज अ सब्जेक्ट आ रहा है, तो यहां पे इसकी सेंटेंस स्ट्रक्चर जो होगी वो होगी who all would be in the office right now, who all would be in the office right now, इस वक्त ऑफिस में कौन कौन होगा। इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, who all would be there in the office right now, who all would be there in the office right now. ये कुछ सेंटेंसेस की एग्जांपल्स के अकॉर्डिंग सिंपल सेंटेंसेस की जो फ्यूचर के हैं उनकी कैटेगरी वन के बारे में डिस्कस किया है, उनकी उर्दू जुमलों के आखिर में जो पहचान है और ऑक्सिलरी वर्ब कौन सा यूज होगा, सिंस और फॉर का यूज कैसे होगा, विल वुड का यूज किस तरीके से होगा। तो ध्यान से इसको एग्जांपल्स को प्रैक्टिस करें, because practice makes a man perfect.